Hello friends, good morning, welcome back to my YouTube channel khipal Arts. आइए आज हम बनाते हैं एक नई पेंटिंग जिसमें हम आपको कैसे कलर कॉम्बिनेशंस बनाने हैं, कैसे उसको अप्लाई करना है और कौन-कौन सा कलर किसमें कैसे मिक्स होगा, सब कुछ एवरीथिंग इस वीडियो में आपको बताया जाएगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं इस पेंटिंग को। ये जो पेंटिंग है इसमें हम जो कलर्स वगैरह यूज़ कर रहे हैं वो पोस्टर कलर्स हैं, जिसे वाटर कलर्स भी कह दिया जाता है। वाटर कलर और पोस्टर कलर में कोई डिफरेंस नहीं होता इतना। तो हम जो है कैमल या डॉम्स के दोनों बेस्ट कंपनीज हैं, इनके पोस्टर कलर यूज़ करते हैं। और शीट आप कोई भी ले सकते हो, साइज आप कोई भी ले सकते हो अपने अकॉर्डिंग, लेकिन मेरा ए फोर्थ साइज है। तो सारी वीडियो को स्टार्टिंग से लेके एंड तक ध्यान से देखना आप, तभी आपको इस पेंटिंग के बारे में समझ आ पाएगी कि ये पेंटिंग कैसे बनी है और कैसे कैसे इसमें जो कलर कॉम्बिनेशंस वगैरह हैं और इसको कैसे अप्लाई किया गया है पेंटिंग में। तो सबसे पहले एक रिक्वेस्ट है, आप वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब प्लीज़ ज़रूर कर दीजिए, ताकि हमारी जो नई नई पेंटिंग्स है आपके पास हर बार सबसे पहले आपके पास पहुंच सके। और सब्सक्राइब करने के बाद आप एक बेल का छोटा सा आइकन होता है जो, उसको दबा के ऑल कर दीजिए, तभी आपके पास हमारी जो नई वीडियोस हैं सबसे पहले पहुंच पाएंगी। तो इस पेंटिंग को आप ध्यान से देखिए, तभी आपको अच्छी तरह से समझ आ पाएगी। क्योंकि अगर वीडियो को बीच-बीच में देखेंगे तो आपको जो मेन पॉइंट्स है वो सारी पेंटिंग में तो वो आपको समझ नहीं पा आ पाएंगे अच्छी तरह से। तो ध्यान से देखिए सारी वीडियो को, कैसे इसको हमने एक शीट के ऊपर बनाया और कैसे इसको अच्छे-अच्छे जो कलर्स हैं उसको यूज़ करके इसको एक अच्छी लुक दी है पेंटिंग को। आप भी बिल्कुल सेम पेंटिंग बनाने की कोशिश कीजिए। वीडियो को साथ-साथ चला के आप भी एक शीट उठा लीजिए, उसके ऊपर सेम पेंटिंग बनाने की कोशिश कीजिए, तो आप भी एक इसी तरह की बहुत अच्छी पेंटिंग बना सकोगे।
हम अपनी हर वीडियो में जो भी नई पेंटिंग बनाते हैं उसकी जो डिटेल्स हैं हम आपको बताते हैं कि कैसे कौन सा कलर कैसे बनेगा और उसको अप्लाई कैसे करना है। तब आपके लिए मेरे ख्याल से कोई इतना मुश्किल नहीं है पेंटिंग को बनाना। आप ट्राई कीजिए और हंड्रेड परसेंट आपको रिजल्ट्स अच्छे मिलेंगे। इसमें पेंटिंग में यही होता है कि कहाँ कैसे कौन सा कलर अप्लाई किया है, कहाँ पे लाइट कलर जैसे हमने इस पेंटिंग्स में लगाए हैं, कहीं पे लाइट कलर है, कहीं पे डार्क कलर है, तो डिफरेंस थोड़ा सा ही होता है। कहीं पे वाइट ज़्यादा डालना है, कहीं पे ब्लैक ज़्यादा डालना है, कहीं पे रेड ज़्यादा डालना है, तो ये अलग-अलग कॉम्बिनेशंस होते हैं। अगर आपने ये सीख लिए तो आपको पेंटिंग बनाने में किसी भी तरह की कोई कभी भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो ध्यान से सारी वीडियो को ध्यान से देखिए। कुछ कलर्स जैसे हमारे कुछ कॉम्बिनेशंस होते हैं मेन मेन, जैसे स्किन कलर कैसे बनता है। स्किन कलर के अंदर जैसे लेमन येलो, ऑरेंज, वाइट, ये तीनों कलर यूज़ होते हैं। उसके अलावा भी हम कर सकते हैं, लेकिन जो मेन है, बेस है जो, उसमें हम ये तीन कलर यूज़ करते हैं। उसके बाद ब्लैक और रेड कलर दोनों मिक्स करके उस सारे फेस की आउटलाइनिंग कर दीजिए और वो उसको मिक्स कर दीजिए एक दूसरे में, तब बहुत अच्छा एक कॉम्बिनेशन बन जाता है पेंटिंग का। और वीडियो को आप ध्यान से देखिए कि कैसे हम इसको अप्लाई कर रहे हैं पेंट को। सारी पेंटिंग्स एक जैसी ही होती हैं, बस उसमें कलर कॉम्बिनेशंस का थोड़ा सा फ़र्क होता है। अगर आपने पाँच छः पेंटिंग्स अपने हाथ से बना ली वीडियोस को देखते देखते, तब आपको एक आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी, तो नई जो पेंटिंग्स आप बनाओगे तो वो आपको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आएगी बनाने में। और अगर आपको कोई भी कलर बनाने में प्रॉब्लम आती है तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में जाके वहाँ कमेंट्स कर सकते हैं और हम आपको उसका रिप्लाई करेंगे, आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे, जो भी आपकी प्रॉब्लम हुई। आप अपने अपने अच्छे जैसे भी पॉजिटिव नेगेटिव जो भी आपके कमेंट्स होते हैं, आपके मन में क्या विचार चल रहे हैं पेंटिंग्स को लेके, आप उसमें कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट्स किया कीजिए, तभी हमको पता चल पाएगा ना कि आपको पेंटिंग कैसी लगी और बनाने में क्या-क्या प्रॉब्लम्स आ रही हैं। तब हम आपको रिप्लाई किया करेंगे, आपके कमेंट का रिप्लाई किया करेंगे और आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व कर दिया करेंगे, नो प्रॉब्लम।
हम पेंटिंग बनाएँ ना बनाएँ, लेकिन अगर हम वीडियो को अच्छी तरह से देख लेना स्टार्टिंग से एंड तक, तभी तभी भी हमें बहुत कुछ पता चल जाता है। देखने से भी बहुत कुछ पता चल जाता है, करने से नहीं, देखने से भी। करने से तो चलेगा ही चलेगा आपको, लेकिन हम अगर किसी भी, कोई भी वीडियो आती है उसको ध्यान से देखेंगे तब हमें पता चलता है कि ये ऐसे किया था। तब हम भी जब उसको करने की सेम ट्राई करते हैं कि ये ऐसे बनाया गया है तो हम हम भी उसको अच्छी तरह से बना लेते हैं। अगर हम वीडियो को ही अच्छी तरह से नहीं देखेंगे तो हमें चाहे कोई कितना भी बता ले, बता दे कुछ भी, हमें समझ नहीं आ पाएगी। तो सारी वीडियो को आप ध्यान से देखा कीजिए। कोई भी हमारी नई वीडियो आती है आपके पास, हमारी ही नहीं कोई भी वीडियो चाहे आप उसको अच्छी तरह से देखिए। जैसे अभी हम जहाँ पे कलर अप्लाई कर रहे हैं, देखिए कैसे करना है, ब्रश को कैसे पकड़ा हुआ है। आपको शायद वीडियो में इतना पता नहीं चलता, लेकिन कई बार हम हमने ब्रश कैसे पकड़ा होता है, कई बार हमने बिल्कुल डायरेक्ट सीधा ही पकड़ा होता है, कई बार हमने टेढ़ा पकड़ा होता है। कैसे हम आपको ब्रश के नंबर भी बता दें कि कौन-कौन सा ब्रश लेना है आपने। आपने जो राउंड में ब्रश होते हैं, जो गोल ब्रश होते हैं आगे से, वो आपने one two three four five, five number तक लेने हैं। उसके बाद आपने लेना चाहो तो वो आपकी इच्छा है, लेकिन ये फाइव नंबर तक तो नेसेसरी है लेने, तो कंपलसरी हैं। और उसके बाद जो फ्लैट ब्रश आते हैं, आगे से चोर्स होते हैं, फ्लैट बोलते हैं उसको, वो भी आपने एक नंबर से लेके छः सात नंबर तक लेने हैं। पाँच तक तो लेने ही लेने हैं। उसके बाद आपने सात नंबर, नौ नंबर, बारह नंबर ये ब्रश लेने हैं। बारह नंबर का जो ब्रश होता है वो काफ़ी बड़ा होता है, वो बड़ी पेंटिंग्स बनाने के लिए होता है। लेकिन आपके लिए जो रिक्वायर है वो आप फाइव नंबर तक, राउंड फाइव नंबर तक आप फ्लैट ब्रश ज़रूर लीजिए अच्छी कंपनी के। हम डिस्क्रिप्शन में ब्रश और जो कलर हैं उनका लिंक दे देंगे, आप डिस्क्रिप्शन में जाके वहाँ उस लिंक पे क्लिक करके आप उस जो ब्रश हैं और जो कलर्स हैं उसको ऑनलाइन मंगवा सकते हो।
कोई भी अच्छी चीज़ होती है हम डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे देते हैं। कई बार आपके पास वो नहीं मिलती आपके गांव में या शहर में, तो आप ऑनलाइन मंगवा सकते हैं वो। कोई भी आर्ट से रिलेटेड मटेरियल है, जो भी है, जैसा भी है। तो ये देखिए पहले पेंटिंग स्टार्टिंग में कैसी लग रही थी, अब कितनी प्यारी लुक आती जा रही है पेंटिंग में। धीरे धीरे आप एंड पे जाके देखना ये पेंटिंग की लुक और भी नेचुरल हो जाएगी। स्टेप बाय स्टेप ये पेंटिंग बहुत अच्छी बनेगी आगे जाके। बस आप ध्यान रखिए, जैसे जो मैं जहाँ पे ब्रश लगा रहा हूँ ये कैसे लग रहा है और कौन सा कलर कैसे अप्लाई कर रहा हूँ मैं, तो आप ध्यान से देखा करो। जैसे इस वीडियो में हम लगा रहे हैं पेंट, कौन सा पेंट कैसे लगाना है, कहाँ लगाना है और वो कलर कैसे बनेगा, उसका कॉम्बिनेशन कैसे बनेगा, यही बस आपने जो मेन पॉइंट्स हैं याद रखने हैं पेंटिंग में। हमारी कुछ पेंटिंग्स टू पार्ट में आती हैं, कुछ वन सिंगल पार्ट में आती है, कुछ टू पार्ट्स में आती हैं। कई बार हम ड्रॉ करके उसकी वीडियो बना लेते हैं। पहले हम ड्रॉ करने की वीडियो बनाते हैं कि पेंसिल से कैसे ड्रॉ करनी है, वो वीडियो का फर्स्ट पार्ट होता है। और उसके बाद उसको पेंट कैसे किया उसकी हम दोबारा से वीडियो बनाते हैं सेकंड पार्ट की। तो सबसे पहले हम आपको सेंड करते हैं यूट्यूब पे, अपलोड कर देते हैं उसका फर्स्ट पार्ट जो पेंसिल से ड्रॉ किया होता है, और वेरी नेक्स्ट डे हम उसका सेकंड पार्ट अपलोड कर देते हैं कि उसको पेंट कैसे करना है। मैं एक बात बता दूं आपको, जो हमारी वीडियोस होती हैं उसमें अगर कोई ब्लैक एंड वाइट हमने आ, उसका जो पोस्टर देखते होंगे आप वीडियो के ऊपर जो लगा होता है, अगर तो ब्लैक एंड वाइट है तो समझ लीजिए कि वो उसमें पेंसिल से ड्रॉ कर कैसे करना है वो बताया गया है। अगर कलर्ड है तो आप समझ लिया कीजिए ये इसमें पेंट करना सिखाया गया और ये सेकंड पार्ट है वीडियो का। कुछ वीडियोस ज़्यादा लेंथी नहीं होती, कुछ पेंटिंग्स पे टाइम कम लगता है तो हम उसका सिंगल पार्ट ही डाल देते हैं, उसमें ड्रॉ करना भी बताया होता है और उसको पेंट करना भी। आप हमारी सभी वीडियोस देखना, जो तो ब्लैक एंड वाइट है उसमें तो जस्ट हमने पेंसिल से सिखाया हुआ है, और जो कलर्ड है उसमें उसको पेंट कैसे करना है वो बताया गया उसमें। बस वीडियो आप सारी स्टार्टिंग से एंड तक देखा कीजिए, आपको किसी तरह की प्रॉब्लम ही नहीं आएगी।
हमारी वीडियो थोड़ी सी लेंथी ज़रूर होती हैं, लेकिन अगर हम उसको शॉर्ट करके डालेंगे तो आपको अच्छी तरह से समझ नहीं आ पाएगा। इसीलिए थोड़ी सी जैसे पंद्रह मिनट की होती है, कोई कोई बीस मिनट की या दस से बीस मिनट के बीच बीच होती है हमारी वीडियो। उसको लॉन्ग करने का रीज़न ही एक होता है कि आप अच्छी तरह से समझ पाओ। अगर मैं उसको पाँच मिनट की बना के डाल दूँ तो आपको डिटेल वाइज अच्छे से पता नहीं चल पाएगा कि ये कैसे बनाई गई है पेंटिंग। बाकी जिसको इंटरेस्ट होता है वो तो एक घंटे की वीडियो भी देख लेगा, जिसको इंटरेस्ट ही नहीं है वो पाँच मिनट की भी नहीं देखेगा। आपको इंटरेस्ट है तभी आप स्टार्टिंग से सारी वीडियो एंड तक देख रहे हैं। Thanks for watching. अभी देखिए पेंटिंग कितनी अच्छी नेचुरल लुक में आती जा रही है। जैसे जैसे पेंटिंग कंप्लीट होती जा रही है उसकी लुक और भी नेचुरल होती जा रही है। ध्यान से देखिए आप, स्टार्टिंग पे कैसी थी, अभी कैसी लग रही है, कितनी प्यारी लुक आ रही है। आप भी ना वीडियो को सामने रख के बिल्कुल बनाने की कोशिश किया कीजिए। आप ऐसे मत सोचिए कि ये आप बना नहीं पाओगे। आप बना जब मैं बना सकता हूँ तो आप भी बना सकते हैं। जैसे मैंने प्रैक्टिस की है वैसे आप भी करोगे तो आप भी हंड्रेड परसेंट बनाओगे। आप प्रैक्टिस कीजिए रूटीन में, एक पेंटिंग आपने बनानी ही बनानी है, चाहे पाँच मिनट ही बना लीजिए। रूटीन में आपने अगर 10-15 मिनट पेंटिंग के लिए निकाल लिए तो आप एक साल बाद या छः महीनों के बाद देखना आपके अंदर कितनी इम्प्रूवमेंट आएगी, कितनी परफेक्टनेस आएगी आपकी पेंटिंग्स में। तो थोड़ा सा टाइम तो देना पड़ेगा अगर अच्छे आर्टिस्ट बनना है आपने। फिर आप भी एक चैनल बनाना यूट्यूब पे, आप भी अपनी पेंटिंग्स को उसके ऊपर डाला कीजिएगा, हम भी आपकी वीडियोस देखा करेंगे। तो आप बनाने की ट्राई कीजिए। पेंटिंग बनाते टाइम हमें जो इंटरनल सेटिस्फेक्शन मिलती है बहुत वो शो नहीं की जा सकती। जैसे आपको भी इंटरेस्ट है पेंटिंग्स बनाने में, जब आप भी बनाते हो तो आपको भी कितना अच्छा लगता होगा, कितना अच्छा फील होता होगा कि मैंने कुछ नया बनाया है, ट्राई की है। तो अभी देखिए इस वीडियो में पहले से या कितना ज़्यादा डिफरेंस आ चुका है।
ये जो हम कलर अप्लाई कर रहे हैं, ये बिल्कुल इसमें वही कलर है जो हम आपको हर बार वीडियोस में बताते हैं। बस किसी में ब्लैक कलर, किसी में ज़्यादा रेड, किसी में वाइट ज़्यादा, किसी में लेमन येलो ज़्यादा, बस ऐसे ही कुछ कलर कम कुछ ज़्यादा ऐसे मिक्स करके बस। जैसे बॉक्स में या तो छः कलर होते हैं या बारह कलर होते हैं, बस उन्हीं को मिक्स कर करके हम हज़ारों लाखों कलर बना सकते हैं। जब आप प्रैक्टिस करोगे, जैसे हम इस पेंटिंग में आपको बता रहे हैं कि ये कलर ऐसे बना है, ये ऐसे बना है, अगर आप उसमें जो हम बताते हैं उसमें थोड़ा सा और कोई कलर डाल दोगे तो वो और शेड बन जाएगा। तो शेडिंग सबसे बड़ी बात, जैसे हम मिक्स कर देते हैं, जैसे इस वीडियो में भी कर रहे हैं, जैसे दो कलर लगा दिए तो उसके बाद उसको बड़े ब्रश के साथ, जो फ्लैट ब्रश होता है ना, तो उसके बाद उसको थोड़ा सा पानी में डुबो के गीला करके थोड़ा सा ब्रश को उसके ऊपर लगाइए, टचिंग कीजिए कीजिए आप, तो वो एक दूसरे में मिक्स हो जाएंगे। ज़रूरी नहीं है कि फ्लैट ब्रश से करना है आपने, राउंड ब्रश से भी जो गोल होता है उससे भी आप उसकी मिक्सिंग अच्छे से कर सकते हो, क्योंकि फ्लैट ब्रश तो होता है कोई बड़े साइज़ की पेंटिंग है या कोई बड़ा साइज़ बना रहे हैं पेंटिंग का हम, उसको उसकी मिक्सिंग करने के लिए। लेकिन जो राउंड ब्रश होते हैं वो तो हम जैसे कॉमन पेंटिंग्स, जैसे कॉमन साइज़ जो है रूटीन में बनाते हैं, उसकी मिक्सिंग के लिए वो भी अच्छा है राउंड ब्रश। अगर आपके पास ब्रश अच्छे होंगे तभी पेंटिंग में ग्रेस आएगी। तो आप ट्राई कीजिए कि आप जो ब्रश हैं वो अच्छे हों आपके पास, क्योंकि ब्रश अच्छे और जो ब्रश थोड़ा से डुप्लीकेट आते हैं उसके रेट में कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं होता, दस बीस रुपए का ही होता है, लेकिन उसकी ग्रेस ही अलग होती है। तो देखिए हमारी पेंटिंग बिल्कुल कंप्लीट होने वाली है। लाइक सब्सक्राइब शेयर प्लीज़ ज़रूर कर दीजिए। अगर आप हमारी पेंटिंग को लाइक करते हैं, सब्सक्राइब करते हैं जिन्होंने नहीं किया, और उसको शेयर करते हैं, तो हमें बहुत अच्छा लगता है कि हमने वाकई में इतनी अच्छी पेंटिंग बनाई है, तभी तो आपने इसको शेयर कर दिया, लाइक कर दिया। तो शेयर लाइक प्लीज़ भूला मत कीजिए, बाय रिक्वेस्ट।
हम चाहते हैं आप भी ऐसी ही पेंटिंग्स बनाते रहो जैसे हमने आपको इस वीडियो में बता रहे हैं, दिखा रहे हैं बना के। अगर आप भी बनाओगे तो हमें और भी ज़्यादा खुशी होगी कि हमारी वीडियो को देख के आपने पेंटिंग बनाना सीख लिया, एक अच्छे आर्टिस्ट बन गए आप। तो आप ट्राई किया कीजिए, वीडियो को सामने रख के चाहे दस बार वीडियो आप रिपीट करके बनाएँ, लेकिन बनाने की ट्राई ज़रूर किया कीजिए। Thank you guys, thanks for watching this video, thank you so much.